दोस्तों, अगर आपके पास Central Bank of India का खाता है, यानी कि अगर आप Central Bank of India के अकाउंट होल्डर हैं और UPI Pin सेट करना चाहते हैं और आपके पास debit card नहीं है, तो भी अब आप Central Bank of India में बिना debit card के अपना UPI Pin सेट कर सकते हैं, उसे चेंज कर सकते हैं और UPI ट्रांजैक्शंस काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, भीम UPI में हाल ही में आपको aadhaar based UPI registration की फीचर मिली है, जैसा कि आप लोगों को हो सकता है तो पता ही होगा। तो उसी के ज़रिए ना आप अपने जो है Central Bank of India में बिना debit card के अपना जो है UPI registration कर सकते हैं। चलिए आपको live दिखाते हैं कि कैसे हम Central Bank of India में UPI registration कर सकते हैं बिना debit card के। इसके लिए आपको भीम ऐप 296 डाउनलोड करना होगा। अगर आपको प्ले स्टोर पर अपडेट मिल जाती है तो ठीक, नहीं तो इंतज़ार करिए, आपको मिल जाएगी। वैसे मैंने एक थर्ड पार्टी जो है सोर्स आपको बता दिए हैं, चैनल के ऊपर आपको वीडियो मिल जाएगी जहां से आप जो है 296 वाला वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। इसी में आधार OTP फीचर दिया गया है। तो आपके पास अगर Aadhaar Card है तो काफ़ी आसानी से आप जो है अपना UPI registration कर पाइएगा। सबसे पहले आपको भीम ऐप को ओपन कर लेना है, ध्यान रहे, और उसके बाद आपको अपना बैंक सर्च कर देना है। फिर आपको दिखाई देगा कि आपका जो है UPI Pin सेट नहीं है, UPI Pin सेट करें। फिर आप उस पर क्लिक करेंगे तो फिर आपके सामने दो ऑप्शन आ जाएगी, एक debit card, दूसरा Aadhaar Card का। तो आपको Aadhaar Card सेलेक्ट कर लेना है, चूँकि आपके पास debit card है नहीं। फिर Aadhaar Card सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है इस बात का ध्यान रखना होगा कि जो बैंक में आपका mobile number रजिस्टर है वही mobile number आपके Aadhaar Card से भी Link होना चाहिए, नहीं तो आप नहीं कर पाएंगे। तो अगर सेम नंबर बैंक में भी है और सेम नंबर आपके Aadhaar Card पर भी Link है तो फिर आपको प्रोसीड करना है। प्रोसीड करने के बाद थोड़ा देर आपको वेट करना है। फिर आपके सामने आखिरी के चार डिजिट डालने के ऑप्शन आ जाएंगे, यानी कि अपने आधार नंबर का आखिरी का चार डिजिट डालिए। जैसे ही चार डिजिट डालेंगे आपको उसी नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगी जो कि ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगी। फिर UPI registration के लिए भी ओटीपी आएगी जो कि वेरीफाई हो जाएगी और उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाएगी UPI Pin सेट करने की, जहां पर आप चार डिजिट का UPI Pin कोई भी अपने मन से सेट कर सकते हैं। उसको दोबारा वेरीफाई करने के बाद काफ़ी आसानी से Central Bank of India में आप जो है UPI registration कर सकते हैं अपने Aadhaar Card के ज़रिए। तो उम्मीद है कि आप जो है अपना बिना debit card वाला जो फीचर आया है Aadhaar card based UPI registration की, तो इसको फॉलो करके अपने Central Bank of India में आपने रजिस्ट्रेशन कर ही लिया होगा UPI के लिए। और इसके अलावा अगर कोई बैंक है तो आप इंतज़ार करिए, सारे बैंक में ये फीचर आने वाली है। इसलिए आप ये ना पूछे कि SBI में कब आएगी, PNB में कब आएगी, सारे बैंक में एक एक करके आएगी। फिलहाल Central Bank of India में ही आई है और कॉस्मोस कोऑपरेटिव बैंक में आई है। तो अभी जो है Central Bank of India के यूज़र ही ये जो फीचर है उसका लाभ उठा सकते हैं। तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आई होगी। इस तरह के वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, thank you.